तो आपकी वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन बढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है subtitle. जैसा कि मैंने अपनी इस वीडियो के अंदर डाल रखा है हिंदी में, इंग्लिश में, पंजाबी में। तो यहाँ पे मैं जैसे जैसे बोल रहा हूँ इस वीडियो में तो सेम वही चीज़ जो है वीडियो के ऊपर भी लिख के आ रही है। अब इसको करने के लिए मुझे कोई मेहनत नहीं लगी, क्योंकि youtube जो है यहाँ पे एक टूल देता है जिसकी मदद से आप ऑटोमेटिक subtitle अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हैं, वो भी किसी भाषा में। अब यहाँ पे जो व्यूअर है वो ऊपर सीसी पे क्लिक करके subtitle को ऑन ऑफ भी कर सकता है, और अगर उसे किसी दूसरी लैंग्वेज में इस subtitle को बदलना है तो उसके लिए वो सेटिंग पे क्लिक करेगा और इसके बाद कैप्शन पे क्लिक करेगा। तो यहाँ पे हमने जितने भी subtitle ऐड किए होंगे वो उसको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन उसके अलावा भी अगर वो चाहता है किसी और भाषा में subtitle को रीड करना तो उसके लिए नीचे उसको ऑटो ट्रांसलेट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे क्लिक करने के बाद उसको और भी कई भाषाएं यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोग जो है अपने फ़ोन के थ्रू अपनी वीडियो में इस तरीके के ऑटो subtitle को ऐड कर सकते हैं। गाइस, आपको आना है आपके मोबाइल फ़ोन पे और यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल करना है। तो क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना इस तरीके से। इसके बाद आपको यहाँ सर्च बॉक्स में लिखना है studio dot youtube dot com, इतना लिख के आपको सर्च कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे आना है, नीचे लिखा होगा कंटिन्यू टू स्टूडियो, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने youtube स्टूडियो ओपन हो जाएगा, जैसा कि आपके कंप्यूटर में ओपन होता है। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले तो ये चेक करना है कि आपका जो youtube चैनल है वो लॉगिन है या नहीं। अगर लॉगिन ना हो तो राइट साइड में आपको इस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्विच अकाउंट पे क्लिक करके आपका जो भी चैनल है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर लॉगिन भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको लेफ्ट साइड में देखना है, लेफ्ट साइड में आपको दूसरे नंबर पर एक वीडियो का आइकन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। या फिर अगर आप जो है ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको दूसरे नंबर पे जो कंटेंट का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी जो भी वीडियो है वो सारी की सारी वीडियो यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको जिस भी वीडियो के अंदर subtitle ऐड करना है तो आपको उस वीडियो पे क्लिक करना होगा इस तरीके से। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप अपनी वीडियो में कुछ भी एडिट करना चाहते हैं तो वो एडिट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जहाँ पे आपको थंबनेल दिखाई दे रहा है, इसके नीचे अगर आप आओगे तो यहाँ पे आपको एक subtitle का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ग्रे कलर से है। और अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे लिख कर आएगा select the video language before adding subtitle. अब इसका ये मतलब है कि सबसे पहले तो आपको youtube को ये बताना होगा कि जो भी आपकी वीडियो में ऑडियो है वो किस भाषा में है, ताकि youtube क्या करेगा कि आपकी जो भी भाषा की ऑडियो है उसे पहले ट्रांसलेट करके उसका वो टेक्स्ट लिखेगा और उस टेक्स्ट को वो अलग-अलग भाषाओं की subtitle में ऐड करेगा, ठीक है। तो इस वजह से आपका ये ऑप्शन अभी आपको इनेबल नहीं दिखाई देगा। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको देखिए लेफ्ट साइड में यहाँ पे कुछ आइकन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको जो है इसको थोड़ा सा नीचे करना है और यहाँ पे देखिए जो मोनेटाइजेशन का आइकन है उसके ऊपर आपको ये subtitle का आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देना। इसके बाद आपके सामने ये पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको आपके चैनल के ऊपर आप जिस भी भाषा में वीडियो बनाते हो वो लैंग्वेज सेलेक्ट करनी होगी। तो उसके लिए आपको सेट लैंग्वेज पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको कई ढेर सारी लैंग्वेज देखने को मिल जाएगी। तो जिस भी भाषा में आप जो है वीडियो बना रहे हो वो लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर लेना। तो जैसे कि हम यहाँ पे हिंदी में वीडियो बनाते हैं तो हम यहाँ पे हिंदी को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप इंग्लिश में बनाते हो तो इंग्लिश को सेलेक्ट करोगे। सेलेक्ट करने के बाद नीचे ऑप्शन होगा make this the default for my channel, आपको इस पर टिक करना है और नीचे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि ये जो लैंग्वेज है वो आपके पूरे चैनल के लिए डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगी। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको इस पेज पे लेके आएगा जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हिंदी ऑटोमेटिक। आपने जो भी भाषा यहाँ पे सेलेक्ट की होगी उसके सामने यहाँ पे ऑटोमेटिक लिख के आएगा। इसका मतलब ये है कि ये जो भाषा है वो आपके हर एक वीडियो के लिए यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेट हो चुकी है। अगर आप इसे बदलना चाहें तो उसके लिए बगल में डुप्लीकेट एंड एडिट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपने चैनल की लैंग्वेज को बदल भी सकते हैं। और इस प्रोसेस को आपको फर्स्ट टाइम ही करना होगा, इसके बाद आपको वापस से कभी भी इस प्रोसेस को करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब वापस से हमको चलना है अपने वीडियो में, तो उसके लिए हमको लेफ्ट साइड में जाना है और यहाँ पे वीडियो में जो सबसे ऊपर पेंसिल का आइकन है इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद वापस से आप अपने वीडियो में आ जाओगे। अब यहाँ पे एक काम आप और कर लीजिएगा, जब भी आप जो है किसी नई वीडियो में subtitle ऐड करना जाएँ तो उससे पहले वीडियो में आपको जो है सबसे नीचे आना है और यहाँ पे लिखा होगा शो मोर, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए नीचे चेक कर लेना है कि आपने जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट की है वो यहाँ पे सेलेक्ट है या नहीं। अगर आप चाहो तो यहाँ से कोई दूसरी लैंग्वेज भी बदल सकते हो, ठीक है, ना सेलेक्ट हो तो सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद वापस से आपको ऊपर आना है और यहाँ जो थंबनेल के नीचे जो subtitle का ऑप्शन है अब देखिए वो आपका जो है पूरी तरीके से आपको इनेबल देखने को मिलेगा। अब आपको जो है सिंपली इस पर क्लिक करना है फर्स्ट टाइम। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होकर आ जाएगा, जहाँ पे आपको हिंदी में अगर आपने सेलेक्ट किया है तो हिंदी वाले subtitle देखने को मिलेंगे। जो भी आपने अपनी वीडियो में बोला होगा वो ऑटोमेटिकली youtube ने यहाँ पे ट्रांसलेट करके टेक्स्ट के अंदर लिख दिया है। अभी आपको क्या करना है, सिंपली जो है ऊपर आपको डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। डन के ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना, तो इससे क्या होगा कि ये जो भी टेक्स्ट है ना वो सेव हो जाएगा। अब वापस से आपको जो है subtitle पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपको लगता है कि कुछ आपको subtitle के अंदर एडिट करना है तो यहाँ पे आपको जो है टाइम बाय टाइम दिखाएगा कि आपने जो है किस टाइम से लेकर क्या बोला है। तो यहाँ पे आप जो है एडिट कर सकते हो, जो भी आपको लगता है कि आपने, आपने जो बोला है वो यहाँ पे सही तरीके से नहीं लिखा है, तो यहाँ पे अगर आपको थोड़ा बहुत एडिट करना है तो एडिट कर सकते हो। मोस्टली जो है नाइन्टी परसेंट सही लिखा होता है, कुछ जगह पर जो है गलत हो जाता है तो आप उसको यहाँ पर सही कर सकते हो। नीचे अगर आप देखोगे तो नीचे आपको जो है पूरी टाइम लाइन देखने को मिलेगी कि आपकी टाइम लाइन पर कितने टाइम पर क्या क्या बोला गया है और वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे टेक्स्ट में भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा जो भी आपका subtitle होगा वो रियल टाइम में आपकी वीडियो पे इस तरीके से लिख के आएगा, तो आप जो है वीडियो को प्ले करके यहाँ से भी देख सकते हो। और अब यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना, सब चीज़ें ऑटोमेटिकली सेट हो चुकी है। आपको सिंपली जो है डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपका जो हिंदी का subtitle है वो ऑटोमेटिकली आपकी वीडियो पे अब सेट हो चुका है। इसके बाद दूसरी भाषाओं के subtitle ऐड करने के लिए आपको लेफ्ट साइड में ये जो आइकन दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको subtitle के आइकन पे क्लिक करना है। तो जो मोनेटाइजेशन का आइकन है उसके ठीक ऊपर आपको subtitle का आइकन देखने को मिल जाएगा, तो आपको subtitle पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये पेज ओपन होगा तो यहाँ पे आपको ऐड लैंग्वेज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत ढेर सारी लैंग्वेज आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से आपको जिस भी भाषा की लैंग्वेज को अपने subtitle में ऐड करना है तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे मुझे यहाँ पे इंग्लिश को ऐड करना है तो मैं सिंपली जो है इंग्लिश पे क्लिक करूँगा। इसके बाद इंग्लिश subtitle का एक ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए जहाँ पे subtitle लिखा है, इसके नीचे जो ऐड का ऑप्शन है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद ये पेज खुलेगा तो यहाँ पे आपको आपके वीडियो के ऊपर इंग्लिश में subtitle देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि लेफ्ट साइड में आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ ऑटो ट्रांसलेट का एक ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी वीडियो में इंग्लिश में subtitle यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे youtube ने क्या किया है कि जो भी आपका हिंदी का subtitle था उसे उसने इंग्लिश में ट्रांसलेट करके यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे अगर आपको लगता है कि कुछ भी एडिट करना है आपको तो एडिट कर सकते हो, एडिट नहीं करना है तो नीचे जो है आप अपना टाइमलाइन चेक कर सकते हो, वीडियो को प्ले करके देख सकते हो और उसके बाद आपको यहाँ ऊपर पब्लिश के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप पब्लिश के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका जो इंग्लिश का subtitle है वो आपकी वीडियो में यहाँ पे ऐड हो जाएगा। और इसके बाद भी अगर आपको कोई और लैंग्वेज ऐड करनी है तो सिंपली आप जो है ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करके जो भी आपको लैंग्वेज चाहिए वो आप जो है सेलेक्ट करो और इसी तरीके से आप जो है हर भाषा की यहाँ पे subtitle को ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे पंजाबी को ऐड करने वाला हूँ और उसके बाद मैं आपको चल के दिखा देता हूँ कि हमारी जो वीडियो है प्ले करने के बाद उसमें जो subtitle है वो कौन कौन से यहाँ पे दिखते हैं जो भी मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी को ऐड कर रखा है। तो चलिए अब मैं आपको अपनी वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो इसके लिए मैं अपनी वीडियो के लिंक पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो मेरी वीडियो है वो ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे देखिए जो subtitle है वो ऑन है, ठीक है, ऑन कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे हिंदी में आपको subtitle दिखने लगेगा। साथ ही इसके बाद जो है मैं आपको पंजाबी में भी करके दिखा देता हूँ और इंग्लिश में भी करके दिखा देता हूँ। तो इसी तरीके से गाइस आप अपनी हर वीडियो में जो है subtitle ऐड कर सकते हैं। और I hope guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, टाटा।